केसी एन में आपका स्वागत है मैं किंग हमीद निण प्रकास्ष वरु आगोजिल्ला समित सैसरू नेरवेरिसीदरू इस उत्य बंगेनिम्मा अनिसिकेव प्रायक्लनु नम्मा कॉमेन बक्त न दीति तिलिसी नम्मा चानल्लन्लनू वीक्षि सिधर कागी जन्यवादेगलू नम्मा चानल नन्नु सक्ट्रेम् माड़ी, लैक माड़ी, शेर माड़ी नम्मों क्रतिरिदी कींग हमीद्र वर्न्वाड़क्तिरुवा संदर्शनमन्नों विच्छिसोना प्षसट शेर माड़ी को सेखेखेखेए जनाब रफट खंग सब्की खरीट आजी है इसके साथ चेट वहने सिर्शनमरे सब्सक्रिशेंvery कीविद क क spec evaluating आरे छ सब्स्रेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेख्णा आप आपी दित तो द सकतर है जिन्डव़ जिन्ड़कार स्टिप इन्डवर स्टिप इन्डवर हर मजलू हमारा है हमें है जिन्दा पर, जिन्दा पर हुख स्यादा दी हुख स्यादा दी हुख स्यादा दी सुनिया जब सकती शूरत चांद रहेगा एचन करहां रहेगा जिन्दा बाद जिन्दा पर जिन्दाबाद! SDPI, जिन्दाबाद! अभे! सब्सक्राइब करने पर शाइस्ट órड Marriage लगो न ज सलमेंिक hours वह प्रप्रंग झाल्ड को अज आङ है को देगे परके महल जाूत हम मैं गौत हमदे काता रंग Turkish कारे करताई भू भागा जनु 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 SDPI जनुम दिना ऐक्यते सार्व दिन विंदो सोशित वर्गत शुब दिन विंदो गट्टी द्वनिय ली हेलो ना SDPI जनुम दिना SDPI जनुम दिना SDPI जनुम दिना SDPI जनुम दिन वर्गत शुब दिना SDPI जनुम दिन वर्गत शुब दिना केंपू हसिरू नक्षत्रमुत्रिता वजवानली आड़ुति दे वजवानली हाड़ुति दे वजवानु हिड़ितू हेडवेवो इंडिया देशता परवसे यंदू देश केंदू हेडवेवो इंडिया देशता परवसे यंदू देश के इदू हेडवे परियाए यंदू सोशित दमनिता मानवरे वनिये इल्लत मर्तितरे केलिरी मातोननम्मा यसी पे नीड़ वा नंभी के यन्नो परवस यंदिके नीड़ वे वो इला नाहू सोल आला अंति मविजया नमग आला जिन्दाबाद जिन्दाबाद स्टी पी आई जिन्दाबाद सुलाम अलेकुम जैबीव सोचल डमकर्टिंग पार्टि आफ इंडिया इवद्धिके हगनेदु वर्षा पूरेसी हधिनारने वर्षक्के काल्यारित्व वन्ताई शुभगडिगे यल्ली इल्ली नर्दिर्वन्त हा इल्लरीगु पक्षद समस्तापति नता शुभार्शेगला नाति विस्ताई दिन्दे इवद्धू सबेल्ली उपस्तितर्व वन्त हा नमराज्य उपाद्यक्ष राद द्धाद देवनों रुप्रमेंजन हो रहे राज्य समीती सभस राद द्धा अमजत्कान रो रहे जिल्लाद्यक्ष राद द्धा रफद खान रो रहे जिल्ला बदान कारिदर चिकला अधन्ता अक्रम ओलानारो रो रे शेफियो रे उपाध्यक्षा अधन्ता नमाजी कार्पुरेटर रे स्वामी रो रे अधेर इन्नी जिल्ला कारिदर चिकला अधन्ता फर्दीर रो रे जावीद रो रे जिल्ला कजाजी आज़नता फिल्दोस रो रहे हागो इल्ला पक्षदा जिल्ला मतदा भुडाक मतदा इल्ला नाय कर रो रहे हैं आज हम तमाम लोग एक फकर महसूस करना है क्योंकि पंद्रा साल से एक बहत्रीन सियासत हम लोग की है और हम लोग अपने आपको पात रखे हैं क्योंकि नौर्मली सियासत को ये कहा जाता है सियासत गंदी है सियासत पुरी चीज़ है सियासत में करप्षन है अलहमदुलिल्ला सोशल डेमक्रेटिक पार्टि आफ इंडिया का हर एक लीडर हर एक लीडर कैडर फकर मख़ूस करना एक तमान चीज़ों से स्टीपी का हर कैडर हर लीडर पाख है हम सियासत को लंदा नहीं समझते हम सियासत को इबादत समझते तो सोशल डेमक्रेटिक पार्टि आफ इंडिया पंद्रा साल से लोगों का हर हुकुक के लिए लड़ते आया है खिद्मत करते आया कभी भी हम अपने बारे में नहीं सोचे सियासत में उदा लेना या सियासत में उदा लेकर पावर लेकर उसका बुनियाद पर जितेगी करना यह हम लोग कभी भी नहीं सोचे अभी भी हम अवाम का सुचे है अवाम का सियासत किये आज का हालात आप बहतर जानते है एक फ्याजिश्ट हुकूमत सेंट्रल में है फ्याजिजम ही उनका अजंडा है नफरत का सियासत भी उनका अजंडा है कौन सी जिनिये में हम लोग जिन्देगी कर रहें आपको मालूम है मध्यप्रदेश में फ्रिज में कुछ गोश रखा गया फ्रिज में गोश वो मालूम नहीं है वो टेस्ट नहीं किया उसका बावजूम भी वो बीफ क्या है बोलकर 11 गरों को डेमॉलिश किया गया आईसी एक इंडिया में हम जी लेकर है आईसी हुकुमत कोई आवास नहीं है कोई पकाते है फ्रिज में गोश है पता नहीं यह लाग में टेस्ट नहीं हुआ किसका गोश है कईका गोश है ग्यारा लोगों को बुल्डेजर लेकर बुल्डोज किया गया ये नफरत का सियासत इस देश में चल रहा है ये एक तो बीजेपी वो हाई है इसा दूसरे पार्टी आप ग्यारा गर बुल्डोजर में जुमलिश हुआ यूपी में डेमॉलिश हुआ इसके बारे में कोई आपरिशन पार्टी बहुत बड़ा ख़दम उटाया नहीं है एक तो डफरत का सियासत करने का नफरत चोड़के दूसरा कुछ नहीं है दूसरा अजेंडा ही नहीं है दूसरा हम सब मिलकर चाकर आया हुआ कांग्रेस का हुकूमत करना टक में क्या आलात है जो वादा किया थे जो यलक्षन का पाले जो वादा किये थे किदर गया हुआ वादा तूबी रिजर्वेशन रस्टोर करने का वादा किये थे यह लोग बीव डैन को हटाने का वादा किया थे यह लोग हिजाब दाने कारा किया थे खेए लोग आज canthras आयो के कमिशन इंप्लिमेंटेशन करने कारा किया थे यह लोग Participants क्लोड रही का पामधा किये थे यह लोग ताफश देने कारा कि थे लोग इसको बायवजोद भी आज क्या आलाते साल एक साल हो गया जो भी इनका ही वादे कोण लोग तोड़ रहे हैं कोई पुछने वाला नहीं जो मैनारिटीस जो दलित आदिवासी बैकवर्ट क्लासस जो भी वोट करके इनको उकुमत में लाया उनके लिए कुछ नहीं है आज भी दलितों को उपर आटरा परसुदे के आप मंग्नूर में इनका जो बीजेपी का जो विन हुआ यमपी बोलकर हर मस्जिद के पास जाकर ये लोग नारा पुलाकर गलत गलत अंदा से नारा पुलकर आ रहे हैं उनका खिलाब एक स्टिक्ट कदम उठाने में अमारे कांग्रेस का हुकुमत पहलूर है के कांग्रेस का प्राप्रम से दरता है बीजेपी का आडिशेल से आरसं का आईटी से दरता है इनका जो भी डिसिएशन जो होता है वो ड्हूर धर्का वुनियाद पर होता यह दर का को आरसस का बीजेपी का बीजेपी का आईटी सेल का को के आदार पर ये लोगों डिसिशन लेंगे तो हमारे को जिस्टिस कैसा बिलेगा ये हालात दूसरा शोशल डेमक्राटिक पार्टिया इंडिया 15 साल में एक पाक सियासत करते आए है दूसरा शोशल डेमक्राटिक पार्टिक पार्टिया लेडर और काणरफ वील में रखके खाम करूँ है, वो फूट किट डिस्रिबूशन खरदिज़ करने का आप हो, फूल दिलाने का काम हो, या वो ना पकूल करने का काम हो, हवो सब पूरा का मैं पूरा इंडिया में हम लोग करूँ है, बाड आया, पानी आया उस तरह में, इस कोई भी एक इश्रुपे कोई मज्रूमों के साथ सोचल डिम्स्राइब पाटिया खड़ा है आइंगा भी हम लोग करेंगे आज का मोखे पर तमाम जितने भी हमारे क्याडर स्केडर स्कड़े हैं आप हिम्मत नहीं हाता है सियासत में हर दिन बदला हुआता है यह पार्लिमेंट एलेक्शन का रिजल्ट आप देखेंगे यह रिजल्ट में बहुत सारे सबक हम लोग को मिलता है आज आप क्या सोचेते हैं आंधरा प्रदेश का चंद्रबाबन आईडू जी का जो पार्टी टीडीपी लांस्ट एसम्मली एड़क्शन में खतम ही हुआ हम सोचे थे कि पार्टी खतम हो गया चंद्रबाब नाइडू जी को जेल में दाला गया अरस्ट करके गसीट ले रेके गया ये बार क्या हुआ पूरे मेजॉरिटी के साथ 158 सीट के साथ असम्बली में भी आये 16 सीट को पार्लिमेंट में भी आया ये है सियासत वयसार कहां था कैसा अग्रेसिव में गया था वयसार कुछ 12 सीट को आपके पहुँचे 11 सीट शार कांकां के अभी दो सीट करने वाला जेडियस तुमार स्वामी सेंट्रल का मिनिस्टर हम सियासत को इबादत इंदोस्तान अवाम पार्टी का जो पांजी एक सिर्जी सेंट्रल का मिनिस्टर 15 साल से ऐसा नहीं समझना कि सियासत कतम हो गया मायूष नहीं होना ये कि रिजल्ट से दो एलक्शन्स रिजल्ट से सियासत पे कभी भी मौका है हम लोग उनमत के साथ कौन्फिडन्स के साथ हमारा जो जद्लो जहत करते जाना रिसल्ट आएगा नहीं आएगा वो अलग्वाद आमने जद्लो जहत करते आया करते जाना चार सो पार का बात कर रहे अज की बार कुछांग गया 240 भी पार नहीं करे कमझ मैं तो ये सब हाइप क्रेट करने की बावजोज़ी हालाप है हम लोग हिम्मत नहीं हारना है प्रियाजिजम में पूलिटिक्स में सब कुछ हो सकता है और बहुत सारे चोटे बुटे पाथिया आज एक एक सीट दो दो सीट जीट के भी सेंटरल में हुकुमत का एक खिस्सा बन गए और देखो जीत से नहीं है इसा कुछ नहीं सोच रखा गया चंदुषे का आज़ा जो रावन थे भीमार भी का ना ओ एंडिया का साथ ना इंडिया का साथ ते इसका बावजोज़ी वो जीत का है हमारे पपो याद हो जी लास्ट एलक्ठच्प में हमें एलक्षट उग्शा उग्ष ते लिया बहुत में हमारा प्रुपए मेंहने भीमिस खर्ठी के बिल्डोस किया चाहिए हमहारा जटर जटिया मेहनत करना है और जीत हासल करना है लेक्षन दूसरे फार्टी कि गैट मन तर्फरे मैंसक करेंगे और हमुट फालबtechn 一bak आप मद्सकर इसके लिए वोग हम ऐसला ओनने के आप हम ले घव घा इवर हंग संकर 1 ऐम हमारा कारप्वरेंट्र हादिम बन गहां करेंगे आपका हर मसाइल में आपके साथ रोगे, आज मैसुन का उपाप को, मैं ये पैगाम देता हूँ आज के फार्मेशन टे में, SDPI 15 साल से आपका खिद्मत देने का वादा कियते हैं, हम तीन बारे मेले ऐलक्शन में हारें, हम हिम्मत नहीं हारें, खिद्मत नहीं चोड़ें, हम आपके मसाइल में साथ रोगे, आपको जिताना है, आओ एक पाक सियासत, एक बहत्रीन सियासत, एक बहत्रीन खिद्मत करने का वाका, SDPI को देना है बोलकर, आज का पईगाम देते हुए, आपको एक पार तमाम लोगों को, SDPI 15 साल, कटम हो को 16 साल को, जो फार्मेशन टे क B.J.P. का पार मस्जिद के पांस चांगर, मैं अबाद को खतम करता हूँ, जय SDPI 15 साल, कटम उठाने में हमारे कांग्रेस का हुकूमत मेलू है, एक कांग्रेस का प्राप्रम यह है, यह B.J.P. से डरता है, B.J.P. का IT सल से, R.S.S. का IT सल से डरता है, इनका जो भी डिसिशन जो होता है, वो डर का बुनियाद पर होता है, यह डर का, R.S.S. का, B.J.P. का IT सल का, कउफ के आदार पर यह लोगो डिसिशन लेंगे, तो हमारे को जस्टिस कैसा बिलेगा, यह हालात, दूसरा, Social Democratic Party of India, 15 साल में एक पाक सियासत करते आए है, प्रिश्वत का सियासत हम अफरत का सियासत हम लोग नहीं करे, हम लोग अवाम की असल मुद्दे को उटा कर, उनका फिकर लेकर हम काम कर दे करें, हर हमेशा अवल सब पे काम किये हैं, मैं बताने का जरुरत नहीं, कोरोना का टाइम में सारे सियासत दान सोले करते, गर पे अपने आपको पाबंदी प पाड़र फील्ड में रखके काम किया है, वो फूट किट डिस्ट्रिमूशन करने का काम हो, वो बेड़ दिलाने का काम हो, या वो मत्भून करने का काम हो, अवल सब पे पूरा इंडिया में हम लोग काम की, पाड़ आया, पानी आया, उस तएम में, इस डीपे का क्यारर अमाम जितने भी हमारे कैडर्स लीडर्स कड़े हैं, आप हिम्मत नहीं हारना है, आप हिम्मत नहीं हारना है, सियासत में हर दिन बदला हुआता है, ये पार्लिमेंट एलक्षन का रिजल्ट आप देखेंगे, तो ये रिजल्ट में बहुत सारे सबक अब लोग को मिलता है, आप क्या सोचेते आंद्रा प्रदेश का चंद्रबाबन आईडू जी का जो पार्टी टीडीपी लास्ट असम्बली एलक्षन में खतम ही हुआ था हम सोचे थे कि पार्टी खतम हो गया चंद्रबाबन आईडू जी को जेल में दाला गया अरश्ट करके गसीट ले रेके गया पॉलिस ये बार क्या हुआ पूरे मेजॉरिटी के साथ 138 सीट के साथ असम्बली में भी आये 16 सीट को पार्लिमेंट में भी आया के पोँच गए 11 सीट जाए तो कांग कांग के अभी दो सीट करने वाला जेडियस तुमार स्वामी सेंट्रल का मिनिश्टर हो हिंदुस्तान अवांग पार्टी का जो मांजी एक सीट जीते उन्हों आज सेंट्रल का मिनिश्टर अईसा नहीं समझना कि सियासत करक्त जाले हो गया मायूस ने होना यह कि कि येसल के रिजल्ट से लोए सियासत पे कभी भी मोकाा है हम लोग हिंबत के साथ कांफिडिंस के साथ हमारा। हमारा खिदमत हमारा जो जदो जाहात करते जाना nut yapt दा आये 240 भी पार नहीं करें समझ मैं आया तो ये सब हाइब क्रेट करने की बावजूद भी ये हादात है तो हम लोग हिम्मत नहीं हारना है पोलिटिक्स में सब कुछ हो सकता है और बहुत सारे चोटे मुटे पाटिया आज एक एक सीट दो दो सीट जितके भी सेंट्रल में हुकुमत का एक खिस्सा बन गए और देखो जीतते नहीं ऐसा नहीं सोचना चंदरशेकर आजाद जो रावन थे भी मार्मी का ना वो एंडिये का साथ ते ना इंडिया का साथ ते उसका मावजूद्य वो जीतके आए हमारे पपू यादो जी लास्ट एलेक्शन में हमें एलेक्शन उनका साथ हमारा अलेंस था ना इंडिया का अलेंस में थे उन्हों ना इंडिया अलेंस में इंडिपेंडेंट होकर पूर्णिया में भीहार का पूर्णिया में वो जीते तो मैं बोलना यह ज़रता हूँ आपिश्चर्पे tan होना है एक हमारा जटों जहद मेहनत हम लोग करना है ए चीतंगे अरज सेक्रा जीत्वेजादेंगे जीतने का मकसद यह नहीं कि कोई गर बन रहा है तो उसे इंजिनेर को बेच को स्टाफ को बेच को 20,000 दे 25,000 दे करने का कोई शादी महल बन रहा है उसे कुछ रुकावट कर कोई 50,000 बन लेना है एक पानी का नलका दो देना है पोड़ोती पैसा लेना है इसके लिए लई हम ल कर्परेटर खादिम बनकर काम करेंगे आपका हर मसाइल में आपका साथ रहेंगे आज महिसूर का अवाम को मैं यह पईगाम देता हूँ आज के फार्मेशन टे में SDPI 15 साल से आपका खिदमत करते आया है हम तीन बार MLA election में हारे हम हिम्मत नहीं हारे खिदमत नहीं चोड़े हम आगे खिदमत करते ही रहेगे मगर यह पर अच्छा मुख्वा है कार्परेशन election में बहतरीन और खिदमत करने वाले हर आपके मसाइल में साथ पर कटने वाले कार्परेटर को आप जिताना है और एक बाक सियाऩ Теперь और एक बहत्तरीन सियाऩत एक ब स्टीपे 15 साल खतम होकर 16 साल को तो फार्मेशन डे को हम पना रहें और एक पार सभी लोगों को मुबारक बाते हुए देते हुए मैं मेराबाद को खतम करता हूँ जए स्टीपी आए